श्री परशुराम सेना मध्य प्रदेश द्वारा प्रदेश में ब्राह्मण समाज की बेटियों पर बढ़ती प्रताड़ना एवं छेड़छाड़ की घटनाओं के खिलाफ आक्रोश व्यक्त किया गया। स्थानीय संभागायुक्त कार्यालय पर मुख्यमंत्री के नाम डिप्टी कमिश्नर चरणजीत सिंह को ज्ञापन सौंपा गया। संगठन ने अपना विरोध दर्ज करवाया है। इसी पर देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट। श्री परशुराम सेना मध्य प्रदेश के अध्यक्ष पंडित अनूप शुक्ला ने बताया कि सेना के संरक्षक अनूप वाजपेयी, सत्येंद्र शर्मा एवं Govind शर्मा के नेतृत्व में सेना की मातृशक्ति वर्षा शर्मा, प्रमीला शर्मा एवं सीमा उपाध्याय ने मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में ब्राह्मण समाज की युवतियों के साथ छेड़छाड़ की घटना एवं पुलिस प्रशासन द्वारा आरोपियों पर कार्रवाई न करने के फलस्वरूप बेटी और उसके पिता द्वारा आत्महत्या कर लिए जाने, दमोह में भी समाज की तेरह वर्ष की बेटी के साथ छेड़छाड़ एवं प्रताड़ना की घटना पर भी पुलिस प्रशासन द्वारा उचित कार्रवाई न किए जाने के फलस्वरूप आरोपी खुले आम घूम रहे हैं। प्रदेश में ब्राह्मण समाज की बेटियों पर प्रताड़ना के और भी मामले सामने आए हैं। इन घटनाओं के दोषियों पर तुरंत कड़ी कार्रवाई की जाए एवं इनके मकानों पर भी बुलडोजर चलाए जाने की मांग को लेकर ज्ञापन दिया गया।
माननीय मुख्यमंत्री जी और प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा जी से मैं कहना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश में गृह मंत्री जबकि ब्राह्मण समाज का है, उसके बावजूद भी ब्राह्मण समाज की महिलाओं के साथ, बिटियाओं के साथ जो अत्याचार हो रहा है लगातार, चाहे खुड़ेल थाने में आज से डेढ़ माह पूर्व एक बच्ची ने आत्महत्या करी थी, वह मुस्लिम युवक अभी तक बेदाग और ऐसे ही घूम रहा है। वहीं हाल ही में विदिशा जिले के अंदर धाकड़ समाज के व्यक्ति ने जब प्रेशर बनाया तो बेटी के साथ साथ में पिता तक को आत्महत्या करनी पड़ी और पुलिस प्रशासन अभी भी आरोपी को गिरफ्तार नहीं कर रहा है। साथ ही दमोह जिले के अंदर सात जुलाई को बिटिया को छेड़ा जाता है और नौ जुलाई, आठ जुलाई को वह लड़का पास्को एक्ट में गिरफ्तार होता है और दस जुलाई सोमवार के दिन उसको छोड़ दिया जाता है। तो ये पुलिस की कौन सी कार्रवाई है, किस तरह की कार्रवाई कर रही है? एक और अगर ब्राह्मण लोग कुछ भी कार्रवाई, कुछ अपराध करते हैं तो उनके मकान तो ताबड़तोड़ तोड़ दिए जाते हैं, उन पर रासुका लगा दी जाती है। तो इन लोगों पर क्यों नहीं कर रहे हैं? क्या ब्राह्मण समाज को नजरअंदाज करना चाहते हैं मुख्यमंत्री जी और गृह मंत्री जी? हम चाहते हैं कि तुरंत इस पर कार्रवाई हो। आज हम तिरपन जिले में परशुराम सेना के माध्यम से ज्ञापन दे रहे हैं और आने वाले दिनों में अगर कोई भी कार्यक्रम हमारे लोगों पर कोई भी अत्याचार हुआ तो परशुराम सेना प्रदेश स्तर पर उग्र आंदोलन के साथ में पूरे प्रशासन मध्य प्रदेश को हिला कर रहेगी।
ये हम मांग ये कर रहे हैं सीधी जिले में भी, दमोह जिले में और विदिशा जिले में जो कन्याओं के साथ अत्याचार हुआ है, उसके लिए हम चाह रहे हैं कि प्रशासन तुरंत कार्रवाई करे और उनके मकान।
परशुराम सेना से महिला अध्यक्ष वर्षा शर्मा, प्रमीला कैलाश शर्मा, सीमा उपाध्याय, मीनू शर्मा, कविता मिश्रा, नंदिता शर्मा, चंदा तिवारी ने महिलाओं के बढ़ते अत्याचार के विरोध में आक्रोश व्यक्त किया। Bureau report, MP news, Indore.